Hello everyone, TIKLES ACADEMY YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में KIRCHHOFF'S VOLTAGE LAW ये टॉपिक को हम आगे बढ़ाएंगे और आज हम इसका थर्टींथ प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। तो देखिए जो प्रॉब्लम आज हमें सॉल्व करना है वो आपके सामने है। क्वेश्चन में क्या लिखा है हम पढ़ेंगे। यहाँ पे एक सर्किट दिया है और इसके लिए क्वेश्चन में लिखा है find I one, I two and I three for the given circuit using KVL, it means by using KIRCHHOFF'S VOLTAGE LAW. तो चलो हम ये प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे और ये प्रॉब्लम सॉल्व करने का टेक्निक बिल्कुल वैसा ही रहेगा जैसा हमने इसके पहले के प्रॉब्लम्स में यूज किए थे। अगर आप यहाँ प्रॉपरली चेक करेंगे तो यहाँ पे थ्री लूप्स दिए हैं। देखो ये है लूप वन, ये है लूप टू और ये है लूप थ्री, और तीनों लूप में ऑलरेडी यहाँ पे करंट दिया हुआ है। लूप वन में जो करंट फ्लो हो रहा है वो है I one, loop to का करंट यहाँ पे दिया है आई टू और लूप थ्री का करंट यहाँ पे दिया है I three. यही I one, I two, I three हमें फाइंड आउट करना है by using KVL, it means by using KIRCHHOFF'S VOLTAGE LAW, यानी ही बाय यूजिंग mesh analysis. तो चलो हम ये प्रॉब्लम सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये लूप वन में हम KVL अप्लाई करेंगे। तो उसके लिए यहाँ पे हम स्टेटमेंट में लिख लेंगे, that is apply KVL in loop one, apply KVL in loop one. तो ऐसे में सबसे पहले आपको चेक करना पड़ेगा कि लूप वन में कितने एलिमेंट्स है। तो देखिए लूप वन जो है ये ऐसा लूप वन बनता है और यहाँ पे अगर हम चेक करेंगे तो यहाँ टोटल थ्री एलिमेंट्स है। ठीक है, ये एक रेजिस्टेंस, ये एक वोल्टेज सोर्स और यहाँ पे एक और यहाँ पे रेजिस्टेंस। तो इस तरह से यहाँ पे थ्री एलिमेंट्स है। इसका मतलब ये है कि जो इक्वेशन बनेंगी उसमें थ्री टर्म्स आएंगे। और यहाँ पे ये लूप वन में ऑलरेडी करंट का डायरेक्शन दिया हुआ है। देखो ये लूप वन में इस तरह से ऐसा करंट का डायरेक्शन ऐसा क्लॉकवाइज दिया है, सभी में ऐसा क्लॉकवाइज डायरेक्शन दिया है। आपको इसको चेंज करने की जरूरत नहीं है, आपको बस यही डायरेक्शन का यूज करके यहाँ पे KVL का इक्वेशन तैयार करना है और उसके थ्रू हमें I one, I two, I three find out करना है। तो लूप वन की अगर बात करें तो इस तरह से हमें क्लॉकवाइज करंट यहाँ पे कंसिडर करना है। ठीक है, तो यहाँ पे KVL का इक्वेशन लिखते समय एक रूल है जो आपको अप्लाई करना है, जो इसके पहले हमने हर प्रॉब्लम में यूज किए थे। रूल ऐसा है कि अगर करंट वोल्टेज सोर्स में निगेटिव साइड से एंटर कर रहा है तो वोल्टेज सोर्स का वैल्यू निगेटिव में लो, और अगर करंट वोल्टेज सोर्स में पॉजिटिव साइड से एंटर कर रहा है तो वोल्टेज सोर्स का वैल्यू पॉजिटिव में लो। बस इतना सिंपल सा रूल है। क्या कहा, वोल्टेज सोर्स में करंट निगेटिव साइड से एंटर कर रहा है तो वोल्टेज सोर्स का वैल्यू निगेटिव में लो, और अगर करंट पॉजिटिव साइड से एंटर कर रहा है तो वोल्टेज सोर्स का वैल्यू पॉजिटिव में लो। बस इतना आपको ध्यान में रखना है। तो चलो हम यहाँ पे KVL का इक्वेशन बनाएंगे लूप वन के लिए। तो सबसे पहले चेक करो, ये लूप वन में ये जो करंट I one है, ये करंट I one ये वोल्टेज सोर्स में कौन से साइड से एंटर कर रहा है, निगेटिव साइड से या पॉजिटिव साइड से, वो बस यहाँ पे चेक करो। तो ये देखिए यहाँ पे ऐसा एंटर कर रहा है। ठीक है, ये एंटरिंग साइड, ये लिविंग साइड। ठीक है, देखो हम यहाँ पे कलर पेन से शो करेंगे, ये है एंटरिंग साइड। देखो इस तरह से करंट I one जो है ये वोल्टेज सोर्स में यहाँ पे एंटर कर रहा है और ये निगेटिव साइड से एंटर कर रहा है। ऐसे में ये वोल्टेज सोर्स का वैल्यू हम यहाँ पे निगेटिव में ले लेंगे। ठीक है, तो ये हम यहाँ लिख लेंगे that is minus of six.
ओके, और अब जो रिमेनिंग एलिमेंट्स है वो रिमेनिंग एलिमेंट्स आपको सभी पॉजिटिव में ले लेना है। इसका मतलब ये जो टू ओहम है और ये जो थ्री ओहम है ये आपको यहाँ पॉजिटिव में ही लेना है। आपको क्या करना है, इनके अक्रॉस आपको वोल्टेज ड्रॉप यहाँ पे लिखना है। सभी के अक्रॉस का वोल्टेज ड्रॉप का समेशन आपको करना होता है KVL में। तो इसके अक्रॉस का वोल्टेज हमने यहाँ ले लिए, ठीक है। अब ये टू ओहम के अक्रॉस का वोल्टेज ड्रॉप चेक करो तो टू ओहम के अक्रॉस का वोल्टेज ड्रॉप के लिए इसमें से फ्लो होने वाला करंट जो कि I one है इंटू टू, इसका मतलब टू इंटू I one, तो हम यहाँ लिख लेंगे प्लस में that is two into I one, ठीक है। इस तरह से इसके अक्रॉस का हमने वोल्टेज ड्रॉप ले लिए। और अब उसी तरह से अब हम चेक करेंगे, देखो अब ये एलिमेंट हो गया, ये एलिमेंट हो गया, अब रह गया ये एलिमेंट। तो इसमें तो इसके अक्रॉस का वोल्टेज ड्रॉप आपको लिख लेना है। इसके लिए इसमें से फ्लो होने वाला करंट आपको पहले चेक करना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे लिख लेंगे प्लस थ्री। अब हमने प्लस थ्री तो लिख लिए, लेकिन अब थ्री में से फ्लो होने वाला करंट क्या है वो आप चेक करो। तो अगर आप यहाँ प्रॉपरली चेक करेंगे तो ये जो थ्री ओहम है ये दोनों लूप के लिए कॉमन है। ये लूप वन के लिए भी, लूप टू के लिए भी, दोनों लूप के लिए ये थ्री ओहम कॉमन है। अगर ये रेजिस्टेंस दोनों लूप के लिए कॉमन है, इसका मतलब इसमें से दोनों टाइप के करंट फ्लो होंगे, I one भी और आई टू भी, दोनों करंट ये थ्री ओहम में से फ्लो होंगे। तो इसमें से फ्लो होने वाला करंट हो जाएगा that is I one minus I two, ठीक है। देखिए इस तरह से I one minus I two ऐसा हमने कैसे लिख लिए, तो देखो यहाँ पे थ्री ओहम में से फ्लो होने वाला जो करंट है वो लूप वन के अकॉर्डिंग इस तरह से है, ठीक है। ये देखो यहाँ पे हम उसका डायरेक्शन शो करेंगे, ऐसा है, ठीक है। ये I one ऐसा फ्लो हो रहा है थ्री ओहम में से। और लूप टू की अगर बात करें तो लूप टू जो लूप टू में जो करंट है वो है आई टू, और वो भी यहाँ पे ऐसा क्लॉकवाइज है, और उसका करंट जब थ्री ओहम में से जाएगा तो उसका डायरेक्शन ऐसा है। इसका मतलब I one ऐसा फ्लो हो रहा है, आई टू ऐसा फ्लो हो रहा है, दोनों के दोनों जो है वो अपोजिट है। इसका मतलब ये कंफर्म है कि इसमें से फ्लो होने वाला करंट या तो I one minus I two होगा या तो I two minus I one होगा, ठीक है। I one plus I two नहीं होगा, दोनों का प्लस नहीं होगा, दोनों में सब्सट्रैक्शन होगा क्योंकि दोनों जो है वो अपोजिट में है। लेकिन हमने यहां लिखते समय I one minus I two क्यों लिखे, क्योंकि हम लूप वन के लिए सॉल्व कर रहे हैं। इसके पहले भी आ, सभी वीडियोस में हमने आपको बताए थे कि जो लूप के लिए सॉल्व करता है वो लूप का करंट दूसरे लूप के करंट से बड़ा है, ऐसा मान के चलना है। इसका मतलब अभी आप लूप वन के लिए सॉल्व कर रहे हैं तो लूप वन का करंट लूप टू से भी बड़ा है, लूप थ्री से भी बड़ा है, ऐसा मान के चलो। ऐसे में इसमें से फ्लो होने वाला करंट हो जाएगा I one minus I two, ठीक है। तो ये हमने यहां लिख लिए, इसको हम यहां दे देंगे और अब इक्वल्स टू जीरो यहां कर लेंगे। देखो हमने कहा था कि ये लूप वन में थ्री एलिमेंट्स है तो थ्री टर्म्स बनना तय है, तो ये फर्स्ट सेकंड थर्ड, ऐसे हमने यहाँ पे थ्री टर्म्स का इक्वेशन तैयार कर लिए। जब हम लूप टू में जाएंगे तब इसमें से फ्लो होने वाला करंट हो जाएगा I two minus I one. अभी हम लूप वन के लिए सॉल्व कर रहे हैं तो लूप वन के लिए इसमें से फ्लो होने वाला करंट हुआ I one minus I two, क्योंकि लूप वन का करंट यहां पे बड़ा है ऐसा मान के चले हैं, इसलिए I one minus I two.
ठीक है, ओके। तो इक्वेशन यहाँ पे तैयार हो गया और जैसा हमने कहा था इसके लिए सिर्फ आपको पॉजिटिव निगेटिव चेक करना है, तो सिर्फ हमने उसी के लिए यहाँ पे लिख लिया है, यहाँ पे निगेटिव, और रिमेनिंग जो एलिमेंट्स है उसके अक्रॉस का वोल्टेज ड्रॉप आपको यहाँ प्लस में ही लिखना है। तो ये हमने लिख लिया। अब इसको सॉल्व करो, इसके थ्रू एक SIMULTANEOUS इक्वेशन बनाओ। तो क्या होगा इक्वेशन, देखो ये जो माइनस सिक्स है इसको राइट हैंड साइड में शिफ्ट करो और यहाँ पे ये हो जाएगा that is two of I one then plus three of I one minus three of I two equals to six, ऐसा, ठीक है। तो ये हो जाएगा five of I one minus of three of I two equals to six. ये एक SIMULTANEOUS इक्वेशन हमें मिल गया, इसको इक्वेशन नंबर वन दे दो और फाइनली लूप वन में हमने KVL अप्लाई कर लिए, ऐसा हमें इक्वेशन मिला। यहाँ पे अभी हमने जो आपको रूल बताए थे उसका उल्टा रूल अगर आपने यूज किए तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता। हमने क्या रूल बताए थे, हमने आपको कहा था कि वोल्टेज सोर्स में करंट निगेटिव साइड से एंटर कर रहा है तो वोल्टेज सोर्स का वैल्यू निगेटिव मिलो, ऐसा हमने आपको रूल बताए थे। अगर आपने इसका उल्टा रूल ले लिए, मान लो जैसे अगर आपने रूल लिए कि निगेटिव साइड से एंटर करने पर पॉजिटिव ले, अगर आपको ऐसा रूल लेना है तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, ऐसे में ये प्लस हो जाएगा। अगर आप इसको प्लस लेंगे तो रिमेनिंग को आपको माइनस ले लेना होता है, ये प्लस हो जाएगा, ये सब माइनस हो जाएंगे, तब भी इसको सॉल्व करने पर ऐसा ही इक्वेशन बनता है, ठीक है। दोनों में से कोई भी एक रूल आप अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट बुक्स में डिफरेंट डिफरेंट दिया है। कुछ बुक्स में इस तरह से सॉल्व किया है तो कुछ बुक्स में इसका उल्टा रूल यूज किया है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, फाइनल जो इक्वेशन है वो एक ही बनता है, ठीक है। तो अब हमने लूप वन में KVL अप्लाई कर लिए और अब लूप टू की बारी, चलो देखते हैं लूप टू में क्या होता है। तो लूप टू की अगर बात करें तो यहाँ पे हम यहाँ पहले लिख लेंगे, मेंशन कर लेंगे, that is apply KVL, apply KVL in loop two. Loop two में हम KVL अप्लाई करेंगे तो चेक करो लूप टू में यहाँ पे कितने एलिमेंट्स हैं। तो लूप टू की अगर बात करें तो यह है लूप टू और इसमें से फ्लो होने वाला करंट है आई टू और ये करंट का डायरेक्शन भी यहाँ पे क्लॉकवाइज ऑलरेडी दिया है, उसको चेंज करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। और ये करंट आई टू है और ये लूप टू में थ्री एलिमेंट्स है, ये one two three, three elements है। तो चलो यहाँ पे थ्री टर्म्स बनना तय है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे वोल्टेज सोर्स के साथ। तो चेक करो पहले कि वोल्टेज सोर्स में करंट निगेटिव साइड से एंटर कर रहा है या पॉजिटिव साइड से। तो ये देखो, ये जो करंट I to है, ये करंट I to ऐसा फ्लो हो रहा है और ये करंट I to ये वोल्टेज सोर्स में ऐसा देखो निगेटिव साइड से एंटर कर रहा है। देखो यहाँ पे हम कलर पेन से शो करेंगे, ये देखिए इस तरह से ये करंट I to यहाँ पे निगेटिव साइड से यहाँ पे एंटर कर रहा है, इसलिए हम क्या करेंगे वोल्टेज सोर्स का वैल्यू यहाँ निगेटिव में ले लेंगे, तो हम यहाँ लिख लेंगे माइनस ऑफ ट्वेल्व, ओके। और अब जो रिमेनिंग एलिमेंट्स है वो आपको यहाँ लिखते समय प्लस में ही आपको सिर्फ लिखना है, ठीक है। वोल्टेज सोर्स निगेटिव लिखे, रिमेनिंग जो एलिमेंट्स है उनके अक्रॉस का वोल्टेज ड्रॉप आपको यहाँ प्लस में लिखना है। और अब देखो थ्री ओहम के अक्रॉस का वोल्टेज ड्रॉप क्या होगा, तो थ्री ओहम सबसे हम पहले हम यहाँ लिख लेंगे प्लस थ्री और थ्री में से फ्लो होने वाला करंट, तो थ्री में से फ्लो होने वाला करंट अब क्या हो जाएगा I two minus I one. हमने आपको थोड़ी देर पहले कहा था तो उसी अकॉर्डिंग हम चल रहे हैं। देखो I two minus I one ये हमने यहाँ लिख लिए। हमने आपको थोड़ी देर पहले कहा था कि लूप वन के लिए जब सॉल्व कर रहे थे तो इसमें से फ्लो होने वाला करंट था I one minus I two, जो हमने यहाँ यूज की है। लेकिन अब हम लूप टू के लिए सॉल्व कर रहे हैं, तो लूप टू के लिए जब सॉल्व कर रहे हैं तो इसमें से फ्लो होने वाला करंट हो गया I two minus I one, क्योंकि लूप टू का करंट लूप वन से भी बड़ा है और लूप थ्री से भी बड़ा है, ऐसा मान के चलना है। तो ये कॉमन एलिमेंट होने की वजह से इसमें से फ्लो होने वाला करंट हो गया I two minus I one, जो हमने यहाँ लिख लिए। और अब नेक्स्ट फोर, फोर के अक्रॉस का वोल्टेज ड्रॉप आपको ले लेना है, तो हम यहाँ लिख लेंगे प्लस फोर। और अब देखो फोर में से फ्लो होने वाला करंट, ये, ये जो फोर ओहम है ये दोनों लूप के लिए कॉमन है, लूप टू और लूप थ्री के लिए कॉमन है। इसका मतलब इसमें से दोनों टाइप के करंट्स फ्लो हो गए। अगर आई टू की अगर बात करें तो आई टू ऐसा क्लॉकवाइज है और फोर में से जो फ्लो हो रहा है वो ऐसा आई टू इस तरह से फ्लो होगा, ठीक है। देखो उसका डायरेक्शन ऐसा रहेगा। और I three की अगर बात करें, I three ऐसा क्लॉकवाइज है तो इसमें से फ्लो होने वाला करंट ऐसा रहेगा I three. इसका मतलब ये आई टू है और ये I three है, दोनों फिर से यहाँ पे अपोजिट में है। तो जाहिर सी बात है इसमें से हम I two minus I three ऐसा लिखेंगे, क्योंकि आई टू I three से बड़ा है ऐसा हमने मान के चला है, क्योंकि हम लूप टू के लिए सॉल्व कर रहे हैं। तो ये हम यहाँ लिख लेंगे four into that is I two minus I three और इक्वल टू जीरो। तो ये हमने यहाँ पे बना लिए। और अब इसके थ्रू यहाँ पे एक Simultaneous इक्वेशन बना लो, तो ये minus twelve right hand side में शिफ्ट करो तो प्लस ट्वेल्व हो जाएगा। यहाँ थ्री से मल्टीप्लाई करो तो हम यहाँ लिख लेंगे three I two minus of three I one plus of four I two minus of four I three equals to twelve. हमने यहाँ फोर से मल्टीप्लाई कर लिए। और अब यहाँ पे सिमिलर टर्म्स को प्लस माइनस करो तो I one का टर्म एक ही है तो हम यहाँ लिख लेंगे minus of three I one. I two का टर्म देखो थ्री आई टू और फोर आई टू, तो ये हो गया प्लस सेवन आई टू, ठीक है। और I three का टर्म देखो एक ही है तो minus of four I three इस तरह से, और अब इक्वल टू यहाँ पे ट्वेल्व। तो ये हमें एक Simultaneous इक्वेशन मिल चुका है। ये इक्वेशन का कहो इक्वेशन नंबर टू। देखो दोनों लूप में हमने KVL अप्लाई कर लिया है अभी तक और उसके थ्रू हमें दो इक्वेशंस यहाँ पे मिली है। और अब एक लास्ट लूप बचा है। चलो अब ये जो लास्ट लूप है लूप नंबर थ्री, इसमें हम KVL अप्लाई करेंगे और फिर से इक्वेशन बनाएंगे। तो चलो अब हम यहाँ स्टेप लिख लेंगे, apply KVL, apply KVL in loop three. Loop three में हम KVL अप्लाई करेंगे, लेकिन पहले चेक करो लूप थ्री में कितने एलिमेंट्स हैं। तो अगर आप यहाँ प्रॉपरली चेक करेंगे लूप थ्री में करंट I three flow हो रहा है, ये करंट I three का डायरेक्शन ऐसा क्लॉकवाइज है और इसमें सिर्फ दो एलिमेंट है, एक है ये वोल्टेज सोर्स और एक है ये रेजिस्टेंस। इसका मतलब यहाँ पे दो टर्म्स का इक्वेशन बनेगा। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे वोल्टेज सोर्स के साथ। तो चेक करो वोल्टेज सोर्स में करंट पॉजिटिव साइड से एंटर कर रहा है या निगेटिव साइड से एंटर कर रहा है। तो यहाँ पे करंट का डायरेक्शन ऐसा क्लॉकवाइज है और ये जो करंट I three है ये वोल्टेज सोर्स में ऐसा पॉजिटिव साइड से एंटर कर रहा है, देखो इस तरह से।
ऐसा पॉजिटिव साइड से एंटर कर रहा है, इसका मतलब वोल्टेज सोर्स का वैल्यू हम यहाँ पे पॉजिटिव में लिखेंगे, तो ये हम यहाँ लिख लेंगे 24 प्लस में। और अब रिमेनिंग एलिमेंट्स आपको प्लस में ही लेना है, सिर्फ आपको वोल्टेज सोर्स में ही चेक करना होता है कि पॉजिटिव लेना या निगेटिव लेना, बाकी कोई एलिमेंट के अक्रॉस आपको ऐसा कुछ भी चेक करने की जरूरत नहीं है। सिर्फ यहाँ पे यहाँ पे जो रेजिस्टेंस है अब हम वो लेंगे, उसके अक्रॉस का वोल्टेज ड्रॉप लेंगे, तो 4 और 4 में से फ्लो होने वाला करंट अब हो जाएगा I three minus I two, तो हम यहाँ लिख लेंगे that is I three minus I two. इसके पहले 4 में से फ्लो होने वाला करंट हमने यहाँ लिए थे I two minus I three, वो इसीलिए क्योंकि हम लूप 2 के लिए सॉल्व कर रहे थे, तो लूप 2 का करंट लूप 3 से बड़ा है ऐसा मान के चले थे, इसलिए I two minus I three. लेकिन अब लूप 3 के लिए सॉल्व कर रहे हैं, तो ऐसे में लूप 3 का करंट लूप 2 से बड़ा है ऐसा मान के चलो, और ऐसे में इसमें से फ्लो होने वाला करंट हो जाएगा I three minus I two. समझ गए? जो लूप के लिए आप सॉल्व करते हैं वो लूप का करंट दूसरे लूप के करंट से बड़ा है ऐसा मान के आपको हमेशा चलना होता है। तो ये हमने इस तरह से इक्वेशन बना लिए। चलो देखते हैं इसको सॉल्व करने पर क्या होता है। तो ये हम यहाँ लिख लेंगे minus of four I two plus of four I three equals to minus of twenty four, क्योंकि ये इधर प्लस है उधर जाके माइनस हो गया। और अब हम इसको इक्वेशन नंबर 3 कहेंगे। इस तरह से हमने फाइनली तीनों लूप में KVL अप्लाई कर लिया है और KVL अप्लाई करने के बाद ऐसी हमें तीन इक्वेशंस मिली है, equation number 1, 2 and 3। अब ये सर्किट का काम हो गया, अब ये सर्किट से हमें कोई लेना देना नहीं है। अभी हमें जो भी सॉल्व करना है ये इक्वेशन नंबर 1, 2, 3 से ही सॉल्व करना है और हमें अब I one, I two, I three find out करना है। तो ये तीनों इक्वेशंस को सॉल्व करने के लिए आपके पास तीन ऑप्शंस है। पहला ऑप्शन ये है कि आप ये तीनों को डायरेक्टली CALCULATOR में सॉल्व कर सकते हैं। CALCULATOR में SIMULTANEOUS EQUATION सॉल्व करने का ऑप्शन होता है, उसके थ्रू आप ये तीनों के कोएफिशिएंट्स CALCULATOR में पुट करो तो आपको तुरंत I one, I two, I three मिल जाएगा। ये पहला ऑप्शन। दूसरा ऑप्शन ये है कि आप ये तीनों को बाय यूजिंग क्रैमर्स रूल से भी सॉल्व कर सकते हैं। क्रैमर्स रूल में आपको क्या करना होता है, जैसे आई वन फाइंड आउट करना है तो delta one by delta, then I two find out करना है तो delta two by delta, I three find out करना है तो डेल्टा थ्री बाय डेल्टा। उस तरीके का यूज करके भी आप यहाँ पे इसका मतलब पहले मैट्रिक्स फॉर्म में पुट करना होता है और फिर डिटर्मिनेंट ले लेके आपको सॉल्व करना होता है, उसके थ्रू भी सॉल्व होता है। इसके पहले हमने नंबर ऑफ वीडियोस में क्रैमर्स रूल से कैसे सॉल्व करना वो बताए थे, आप वो वहां से स्टडी कर सकते हैं। और तीसरा तरीका यह है कि आप यहाँ पे सब्सटीट्यूशन मेथड का भी यूज कर सकते हैं। इसका मतलब जैसे आपने यहाँ पे I one का वैल्यू फाइंड आउट कर लिया आई टू के फॉर्म में, वो वैल्यू आप यहाँ पे पुट कर लो, इसके थ्रू आप कोई वैल्यू निकालो फिर वो वैल्यू आप यहाँ पे पुट करो, इस तरह से भी आपको I one, I two, I three मिलता है। ठीक है, अब आपके कॉलेज में आपके लेक्चरर आपको क्या बता रहे हैं, आपको उसी के अकॉर्डिंग सॉल्व करना चाहिए। ठीक है, चलो हम एक काम करते हैं, यहाँ पे इसको हम SIMULTANEOUS EQUATIONS जो कि CALCULATOR में सॉल्व होती है हम डायरेक्टली उसके थ्रू सॉल्व करके बताएंगे, क्योंकि क्रैमर्स रूल और सब्सटीट्यूशन मेथड इसके पहले हमने नंबर ऑफ problems में सॉल्व किए थे, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, आप वहां से वो स्टडी कर सकते हैं। फिलहाल हम इसको CALCULATOR में सॉल्व कर सकते हैं, तो हम यहां लिख लेंगे from equation number 1, 2 and 3।
ठीक है, और इसके थ्रू हमें directly I one, I two, I three का वैल्यू मिल जाएगा और प्रॉब्लम यहीं पे कंप्लीट हो जाएगा। चलो देखते हैं क्या मिलता है। उसके लिए आपको पहले CALCULATOR में ये तीनों इक्वेशंस के कोएफिशिएंट्स पुट करना पड़ेगा। तो CALCULATOR में आप साइमल्टेनियस मोड यहाँ पे ओपन कर लेंगे और तीन अननोन वाला यहाँ पे ऑप्शन सिलेक्ट कर लेंगे। तो ये हमने कर लिया है। CALCULATOR में SIMULTANEOUS EQUATIONS कैसे सॉल्व करना, अगर आपको ये नहीं पता तो इसके ऊपर ऑलरेडी एक स्पेशल वीडियो हमने बनाए थे, वो वीडियो आप देख लीजिएगा, उससे आपको समझ में आ जाएगा कि CALCULATOR में दो अननोन है, तीन अननोन है या चार अननोन है तो कैसे CALCULATOR में सॉल्व करेंगे, वो आपको वो वीडियो से समझ में आ जाएगा। वो वीडियो का लिंक हमने आज के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप आसानी से वहां से वो देख सकते हैं। ठीक है, तो चलो हम इसको सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। तीनों का कोएफिशिएंट्स हमें यहाँ पुटअप करना है, तो I one का कोएफिशिएंट यहाँ फाइव, तो हम लिखेंगे फाइव इक्वल टू I to का कोएफिशिएंट माइनस थ्री, तो हम लिखेंगे minus three equal to I three यहाँ पे नहीं है, इसका मतलब उसका coefficient zero equal to right hand side में सिक्स है तो हम लिखेंगे सिक्स इक्वल टू। ठीक है, पहला इक्वेशन हमने कैल्सी में पुट कर लिए और अब दूसरे इक्वेशन की बारी, I one का coefficient minus three equal to I two का coefficient seven equal to I three का coefficient minus four equal to right hand side में ट्वेल्व इक्वल टू। दूसरा इक्वेशन पुट हो गया। तीसरी इक्वेशन की बात करें, I one यहाँ पे नहीं है, उसका कोएफिशिएंट जीरो, आई टू का coefficient minus four equal to I three का coefficient four equal to right hand side में माइनस ट्वेंटी फोर इक्वल टू। तो तीनों इक्वेशंस कैल्सी में पुट हो गई और अब हम यहाँ इक्वल टू करेंगे तो हमें I one, I two, I three तीनों मिल जाएंगे। तो I one मिला है हमें माइनस थ्री, तो ये हम यहाँ उसका आंसर लिख लेंगे। I one हमें मिला है minus of three ampere, I two हमें मिला है minus of seven ampere and I three हमें मिला है माइनस ऑफ थर्टीन एम्पियर। इस तरह से क्वेश्चन में जो फाइंड आउट करने के लिए कहा था वो ये हमने फाइंड आउट कर लिए। आप ये क्रैमर्स रूल से भी सॉल्व कर सकते हैं या सब्स्टिट्यूशन मेथड से भी सॉल्व कर सकते हैं, तीनों के थ्रू एक ही आंसर आता है। ठीक है, आप चाहे तो चेक कर सकते हैं। तो फाइनली क्वेश्चन में जो कुछ भी फाइंड आउट करने के लिए कहा था वो सब कुछ हमने फाइंड आउट कर लिए। प्रॉब्लम यहीं पे कंप्लीट हो गया। उम्मीद करते हैं कि ये प्रॉब्लम आपको समझ में आया होगा। ये प्रॉब्लम आपको अपनी practice book में जरूर सॉल्व करके देख लेना चाहिए। ये था KIRCHHOFF'S VOLTAGE LAW, ये टॉपिक का प्रॉब्लम नंबर थर्टीन। इसके पहले जो हमने इसके ट्वेल्व problems लिए थे वो भी आपको स्टडी कर लेना चाहिए और इसके आने वाले दिनों में हम इसके और भी नंबर ऑफ problems कवर करेंगे ताकि इसकी अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.